रुकना। हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम फिजिक्स का चैप्टर सेवन प्रत्यावर्ती धारा अल्टरनेटिंग करंट देखेंगे। तो ये एक इम्पोर्टेंट <coughs> चैप्टर है हमारे ऑब्जेक्टिव की दृष्टि से। क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, सही विकल्प चुनकर लिखिए, चूज द करेक्ट ऑप्शन। एक पूर्ण चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान कितना होता है, एवरेज वैल्यू कितनी होती है प्रत्यावर्ती धारा की? तो एवरेज वैल्यू जो होती है वो AC CURRENT की एक कंप्लीट साइकिल में जीरो होती है, क्योंकि हाफ साइकिल तक इसकी वैल्यू पॉजिटिव और हाफ साइकिल में वैल्यू नेगेटिव होती है। तो पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू टोटल मिलकर जीरो हो जाएगी, आंसर होगा जीरो। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आ सकता है, आता रहता है। तो हमको पीक वैल्यू, शिखर मान और वर्ग माध्यमूल मान, मान सॉरी आरएमएस वैल्यू में क्या करना है, रिलेशन बताना है। तो आप जानते हैं कि वी आर एम एस या I R M S जो होता है वो जो मैक्सिमम वैल्यू होता है उसका रूट टू टाइम्स होता है, और रूट टू टाइम्स को हम राइट कर सकते हैं zero point seven zero seven V naught के इक्वल, वी जीरो के इक्वल। तो V R M S is equal to zero point seven zero seven V naught V zero के इक्वल होगा आर एम एस वैल्यू। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संधारित्र एक कैपेसिटर अपने में से किसको गुजरने देता है? Capacitor allow current to pass through it, तो किसको गुजरने देता है, कौन सी करंट पास होता है? AC, DC, both, not, nothing. तो हमारा आंसर है AC CURRENT जो है वो कैपेसिटर में से क्या हो सकता है, पास हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती परिपथ में वाटहीन धारा होगी यदि परिपथ में क्या कनेक्ट हो। In an alternating circuit there is no watt current if the circuit is. तो अगर सर्किट हमारा केवल आर है, आर एल है, आर सी है और एल है, तो आपको बताना है वाटहीन करंट कब होगा। वाटहीन करंट का मतलब है कि पावर जीरो होना चाहिए, और पावर जीरो कब होगी, जब पावर फैक्टर कॉस फाई जो होता है वो भी जीरो हो। और कॉस फाई जीरो कब होता है बेटा, आपको पता है केवल एल में। जब हम क्या करें, केवल कॉइल को कनेक्ट करते हैं तो हमारा जो करंट होता है वो तो फ्लो होता है, लेकिन वहां पर पावर फैक्टर जीरो होता है, इसलिए पावर भी जीरो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the device to convert mechanical energy into electrical energy. Mechanical energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने वाला डिवाइस, प्रत्या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति को आप क्या बोलेंगे? तो हम जनरेटर बोलते हैं, एसी जनरेटर।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में धारा का जो शिखर मान है आई जीरो और आभासी मान I R M S में क्या संबंध है। तो अभी मैंने आपको बताया था जो V के लिए वैल्यू होती है वही I के लिए होती है। I R M S root mean square value is equal to I naught divide by root two. अब यहाँ पर जो वैल्यू गिवन है उसकी अगर हम बात करें तो I zero is equal to one by root three R M S, I R M S is equal to root three I zero, I zero is equal to I R M S और आई जीरो। तो ये थोड़ा सा यहाँ पर आंसर इस टाइप से लिखा होगा, I naught is equal to root two into I R M S. तो ये जो आंसर डी है वो हमारा राइट आंसर होगा, I zero is equal to root two into I R M S. Next question देखते हैं। क्वेश्चन है सेवन, प्रत्यावर्ती एलसीआर परिपथ में धारा न्यूनतम कब होगी? एलसीआर में धारा न्यूनतम कब होगी? बेटा हमने पढ़ा है कि एलसीआर में धारा जो है, करंट जो है वो मैक्सिमम कब होता है? करंट मैक्सिमम तब होता है जब एक्सएल माइनस एक्ससी जो है उसकी वैल्यू जीरो हो या मिनिमम हो। ये करंट हाई के लिए। अब करंट लो के लिए कंडीशन होगी कि ये जो डिफरेंस है ये क्या होना चाहिए, मैक्सिमम। अगर ये डिफरेंस मैक्सिमम है तो करंट हमारा क्या हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा। तो एक्सएल माइनस एक्स सी जो है वो होना चाहिए मैक्सिमम। अगर ये एक्सएल माइनस एक्स सी का जो डिफरेंस है एक्सएल और एक्ससी का वो अगर मैक्सिमम है तो करंट जो आई है वो वैल्यू क्या हो जाएगी उसकी, मिनिमम। आप याद रखिए, इसके लिए आपको उल्टा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि आई की मैक्सिमम वैल्यू के लिए एक्सएल माइनस एक्ससी की वैल्यू कितनी होना चाहिए, या तो मिनिमम होना चाहिए या फिर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, न्यूनतम होना चाहिए या शून्य होना चाहिए। इसी को हम रेजोनेंस बोलते हैं अगर आपको याद है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हमारे पास केवल कैपेसिटर है किसी ऐसी सर्किट में, कैपेसिटर की बात की है तो आपने पढ़ा होगा इस टाइप का एक ग्राफ, यहाँ पर वी आर होता है, यहीं पर आई होता है, यहाँ वी एल होता है और यहाँ वी सी होता है। जब कैपेसिटर की बात कर रहे हैं तो केवल वी सी, आर भी नहीं होगा, आई होगा केवल। तो हमारे पास से एल जो है ये वाला रेशो हट जाएगा, यहाँ से वी आर भी हट जाएगा क्योंकि हमको आई केवल शो करना है, तो इस टाइप की बात है। और यहाँ पर जो एंगल होगा वो पाई बाय टू मतलब 90 डिग्री होगा वोल्टेज और करंट के बीच का। अब आपसे पूछा है कि जो अल्टरनेटिंग सर्किट है उसमें नेट एवरेज पावर कितना होगा, एवरेज पावर नेट। तो यहाँ पर पाई मतलब फाई की वैल्यू 90 डिग्री होगी और जब जब कॉस सॉरी 90 डिग्री होता है फाई तो कॉस फाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो हमारा आंसर डी होगा कि हमको जो पावर मिलेगा वो कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा।
तो power disputed is zero. Bharat में घरों में दी जाने वाली मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये, आएगा क्वेश्चन, आईएमपी है, आप अच्छे से याद रखें। हमारे घरों में जो जितने भी इक्विपमेंट यूज हो रहे हैं उनकी फ्रीक्वेंसी क्या होना चाहिए ताकि वो जो लाइट आ रही है उस पर प्रॉपर वर्क कर सके। तो इसके लिए इंडिया ने डिसाइड किया है 50 हर्ट्ज। तो यहाँ पर 50 हर्ट्ज जो है वो हमारे फ्रीक्वेंसी है इलेक्ट्रिक करंट की, supplied in home appliance, home के लिए। तो याद रखेंगे ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 10 है, प्रत्यावर्ती धारा के मापन हेतु अमीटर और वोल्ट मीटर किस पर आधारित है? तो हमारे पास जो एसी में यूज होते हैं एमीटर एंड वोल्ट मीटर, तो एसी की बात कर रहे हैं तो एसी आप जानते हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट पर, केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट पर, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पर और सभी पर डिपेंड करते हैं। तो आपको बताना है कि ये किस पर डिपेंड होते हैं। तो ये किस पर डिपेंड होते हैं आपको पता होना चाहिए किस पर डिपेंड होते हैं। एसी की बात कर रहे हैं तो एसी जो है वो किस पर डिपेंड होते हैं, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला क्वेश्चन है हमारा, प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने का क्या कारण है, उसमें कौन सी चीज में परिवर्तन है। Apostle VV the reason for the generation of force in the change in, ये वीवी राइट कर दिया है, ये वीवी नहीं ईएमएफ आएगा। ईएमएफ अल्टरनेटिंग ईएमएफ जो जनरेट होना है उसका रीजन क्या है? तो आप जानते हैं कि प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने का कारण है फ्लक्स में परिवर्तन, मैग्नेटिक फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन। तो यहां पर आएगा मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स जो है उसमें चेंज होने से क्या होता है, अल्टरनेटिंग ईएमएफ जनरेट होता है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने से प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आप इसे ध्यान रखेंगे आने वाला एग्जाम में। प्रेरकत्व का विमी सूत्र क्या है? The dimension formula of the inductance is, inductance L की बात कर रहे हैं, सेल्फ इंडक्टेंस हो या फिर वो म्यूचुअल इंडक्टेंस हो, दोनों का जो फार्मूला होता है dimension formula M one two T minus two A minus two. याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, ये आपको एग्जाम में 2023 में दिखेगा, कहीं भी मैच द कॉलम में दिखे, फिल इन द ब्लैंक्स में दिखे तो आएगा ये क्वेश्चन, आपसे किसी भी फॉर्म में पूछ सकता है। Dimension formula of inductance is M to the power 1, L to the power 2, T to the power minus two, A to the power minus two. Next question लेते हैं।
आदर्श युग्मन में युग्मन गुणांक के का क्या वैल्यू है? The value of coupling coefficient K in ideal coupling is, आप जानते हैं आइडियल कंडीशन में के की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है। तो याद रखेंगे के का मान एक होता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। आदर्श प्रेरकत्व का ओमीय प्रतिरोध कितना होता है? The ohmic resistance of an ideal inductance is, ideal inductance का जो ओमीय रेजिस्टेंस है वो जीरो होना चाहिए। कितना होना चाहिए? जीरो, तो शून्य होता है। याद रखेंगे ये क्वेश्चन। नेक्स्ट, प्रतिबाधा का मात्रक क्या है? इंपिडेंस का यूनिट क्या है? तो इंपिडेंस एक टाइप से रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस की यूनिट ओम होती है। क्या होती है? ओम। तो याद रखेंगे दोनों की यूनिट क्या होगी? ओम। अनुनादी परिपथ में शक्ति गुणांक का मान कितना होता है? The value of power factor for resonant circuit is. Resonant circuit की बात करते हैं, रेजोनेंट सर्किट एक तो R L O R sorry R नहीं एल सी हो सकता है या फिर आर एल सी हो सकता है। ये रेजोनेंस सर्किट हो सकते हैं, दोनों कंडीशन है उसके लिए। तो दोनों में अगर हम एल सी की बात करें तो एल और सी की बात करते, एल में वी एल इधर होता है, सॉरी वी एल इधर होता है, वी सी यहाँ नीचे का ही डिनोट किया जाता है और करंट I इधर होता है। जब हम इन दोनों का effective resistance, effective voltage find करते हैं तो या तो वो V L minus V C होगा या V C minus V L होता है। हम मान लेते हैं कि वी एल जो है वो बड़ा है और वी सी क्या है, छोटा है, तो V L minus V C होगा नेट रेजिस्टेंस, वी रेजिस्टेंस बोल रहा हूँ sorry, voltage net V is equal to V L minus V C होगा। हमको इससे मतलब भी नहीं है। अब यहाँ देखिए जो वोल्टेज है और जो करंट है उनके बीच का जो एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, पाई बाई टू, मतलब 90 डिग्री। अगर फाई जो है वो फाई 90 है तो कॉस फाई कितना होगा, जीरो, तो पावर भी कितना हो जाएगा, जीरो। यही पूछ रहा है कि शक्ति गुणांक, तो कॉस फाई की वैल्यू पूछ रहा है बेटा, तो कॉस फाई मीन्स कॉस 90 और कॉस 90 जो है वो कितना होगा, जीरो होगा। तो याद रखेंगे एल सी या आर एल सी इन दोनों के लिए पावर फैक्टर कॉस फाई की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में यदि वाटहीन धारा है, धारा वाटहीन है तो शक्ति गुणांक कितना होगा। फिर वही बात है कि वाटहीन है, वाट, वाट किसकी यूनिट है, पावर की। अगर वाटहीन है, यहाँ पर बोल रहा है वाटलेस है, वाटलेस का मीनिंग ही है कि पावर नहीं है, पावर नहीं है इसका मीनिंग है कि पावर फैक्टर कितना है, जीरो है, शून्य है। तो वही बात है, याद रखेंगे कि पावर फैक्टर शून्य होगा और कॉस फाई की वैल्यू जीरो होगी, इसलिए पावर भी जीरो होगा।
ट्रांसफार्मर खालिस्तान परिपथ में प्रयुक्त नहीं कर सकते। हम ट्रांसफार्मर को किसमें यूज नहीं कर सकते? तो आंसर इसका डीसी सर्किट में यूज नहीं कर सकते, हम डीसी में यूज नहीं करते। एसी में यूज कर सकते, डीसी सर्किट में इसका यूज नहीं कर सकते ट्रांसफार्मर का। प्रत्यावर्ती में कर सकते, दिष्ट धारा परिपथ में इसका उपयोग नहीं कर सकते। दिष्ट धारा परिपथ याद रखेंगे, डीसी में यूज नहीं होता। डायनेमो का सिद्धांत किस पर आधारित होता है? तो principle of dynamo is based, dynamo अभी बताया था मैंने, ये यूज्ड होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर। विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित इकाई है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। तो डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन याद रखेंगे, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इस पर बेस्ड होता है हमारा dynamo. Next fill in the blanks देखते हैं। एक शुद्ध धारितीय प्रति परिपथ में धारा विद्युत वाहक बल से खालिस्तान कला में आगे होती है। In a pure earth circuit, शुद्ध धारितीय, the current is ahead of the VV force in phase. तो आपको याद है विद्युत वाहक बल बोल रहा है ये, ईएमएफ बोलना चाहिए इसको, ईएमएफ फोर्स इन फेज। तो आपको केवल करंट मतलब सर्किट में सी कैपेसिटर कनेक्ट करके दिया है और कैपेसिटर कनेक्ट करके दिया है और आपसे पूछा है कि करंट जो है वो विद्युत वाहक बल मतलब वोल्टेज से कितने एंगल से अग्रगामी है, कितने एंगल से फेस क्या कर रही है, अहेड कर रही है। तो अभी सर्किट बनाया था मैंने, करंट जो है उसको हम यहाँ शो करते हैं करंट I को, और केवल कैपेसिटेंस है, कैपेसिटेंस है तो ये वोल्टेज होगा उसका। तो यहाँ पर ये कितने का एंगल बनता है, 90 का, पाई बाय टू से क्या होती है, अहेड होता है करंट वोल्टेज से। तो यहाँ पर आंसर है पाई बाय टू और इसका आंसर पाई बाय टू या 90 डिग्री हम बोलेंगे। तो 90 डिग्री या पाई बाय टू फेज से अहेड होती है, अग्रगामी होती है करंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा नापने के उपकरण धारा के खालिस्तान प्रभाव पर आधारित होते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया था एसी जो है वो हीटिंग इफेक्ट पर बेस्ड होते हैं। तो AC heating effect, heating effect को हम हिंदी में बोलते हैं उष्मीय प्रभाव। तो हीटिंग इफेक्ट पर बेस्ड होते हैं, उष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। प्रेरण प्रतिघात इंडक्टेंस रिएक्टेंस एक्सेल का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? प्रेरणीय प्रतिघात एक्सेल, तो एक्सेल क्या है बेटा? एक्सेल इज अ एब्स्ट्रैक्शन और इसकी यूनिट क्या होगी? ओम होगी। तो एक्सेल की यूनिट क्या होती है? ओम होती है। ये भी एक टाइप का क्या है? रेजिस्टेंस है। नेक्स्ट है write in answer in one word और वन सेंटेंस। क्वेश्चन लेते हैं, पहला क्वेश्चन, डीसी करंट जो है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? What is the frequency of direct current? तो डायरेक्ट करंट की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? तो हम फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं। फ्रीक्वेंसी आपको पता होना चाहिए जीरो होती है, क्योंकि यहाँ पर कोई चेंज नहीं होता, शून्य होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही ये भी आ सकता है, याद रखेंगे। डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो और एसी की फ्रीक्वेंसी इंडिया में 50 हर्ट्ज होती है। सेकंड है प्रत्यावर्ती धारा कौन सा प्रभाव दर्शाती है? तो अभी बताया था मैंने, ये हीटिंग इफेक्ट उष्मीय प्रभाव दर्शाती है, हीटिंग इफेक्ट दर्शाती है। तो उष्मीय प्रभाव, हीटिंग इफेक्ट, ये आपको याद रखना है। हीटिंग इफेक्ट शो करती है AC current. नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। दिष्ट धारा के लिए प्रेरकीय प्रतिघात कितना होता है? डीसी के लिए प्रेरकीय प्रतिघात, अब जानते हैं एक्सएल की वैल्यू पूछ रहा है, तो एक्सएल इज इक्वल टू होता है ओमेगा इंटू एल। क्या होगा? Omega into L for DC current. AC के लिए भी ये वैल्यू सेम रहेगी, डीसी के लिए भी सेम रहेगी, एसी के लिए भी सेम रहेगी। डीसी के लिए धारितीय प्रतिघात कैपेसिटिव रेजिस्टेंस कितना होता है, रिएक्टेंस कितना होता है? तो यहाँ पर हमसे पूछा तो एक्स सी है और X C is equal to one by omega C होता है, और ओमेगा की वैल्यू आप जानते हैं two pi F into C होती है। लेकिन डीसी बोला है तो डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? जीरो हो जाएगी। अगर डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी जीरो हो जाएगी तो यहाँ पर वन बाय जीरो होगा, तो वन बाय जीरो कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट, तो अनंत होता है। रूट एल सी का किसका मात्रक है? तो रूट एल सी जो है वो किसका मात्रक होता है? अगर आपको याद हो तो आपने पढ़ा है X L is equal to X C for resonance, और एक्स एल को हम राइट कर सकते हैं ओमेगा एल, और इसको हम राइट कर सकते हैं वन बाय ओमेगा सी। यहाँ से ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा is equal to under root L C, और omega is equal, sorry omega square is equal to L C और omega is equal to one by under root L C. Omega meaning होता है टू पाई एफ, तो ये फ्रीक्वेंसी है और frequency is equal to one by under root L C. पर रूट एल सी पूछा है और आप जानते हैं कि टी जो होता है वो एफ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो अंडर रूट एल सी जो है वो किसको डिनोट करता है, टाइम को। तो इसका मात्रक जो है, आपको यूनिट पूछिए तो इसका मात्रक सेकंड होगा। क्या होगा, सेकंड, याद रखेंगे। बात समझ में आई मेरी? ओमेगा इज इक्वल टू क्या है, one by root L C. Omega किसके इक्वल होता है, टू पाई एफ के, तो एफ से यहाँ हम डायरेक्ट राइट कर सकते हैं one by two pi root L C. और जो फ्रिक्वेंसी है वो टाइम के क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो ये क्या हो जाएगा, अगर टाइम के लिए हम राइट करना चाहे तो टू पाई और अंडर रूट एल सी, तो रूट एल सी अब किसको डिनोट करेगा, टाइम को, और टाइम की यूनिट क्या होती है, सेकंड। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक पूर्ण चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान कितना होता है? What will be the average value of alternating current in a complete curve complete cycle. तो कंप्लीट साइकिल में हम ये तीसरी बार डिस्कस कर रहे हैं, वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है, शून्य होती है। एलसीआर परिपथ में जब रेजोनेंस होता है तो पावर फैक्टर कितना होता है, ये भी मैं बता चुका हूँ। पावर फैक्टर फाई की वैल्यू जो है बेटा वो 90 डिग्री होगी, और फाई अगर 90 है तो कॉस फाई जो पूछा है, कॉस फाई को बोला जाता है पावर फैक्टर, और ये पावर फैक्टर जो है इसकी वैल्यू कॉस 90 कितना होता है, जीरो होता है। तो शक्ति गुणांक का मान कितना होता है, शून्य होता है। कॉस फाई को शक्ति गुणांक कहा जाता है। शुद्ध प्रेरकत्व मतलब एक हमारे पास ओनली कॉइल है या फिर एक कैपेसिटेंस है, तो शक्ति गुणांक कितना होगा। अगर कॉइल है तो कॉइल के लिए बात करें, ये करंट होगा और यहाँ वोल्टेज होगा और वी एल, तो यहाँ बेटा फाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाई बाई टू, फिर से वही pi by two means cos pi by two zero होता है। अगर <clears throat> कैपेसिटेंस है, यहाँ करंट होगा, यहाँ वी सी होगा, फिर से यहाँ पाई बाई टू आएगा, फिर से वैल्यू वही होगी कॉस फाई, फाई का वैल्यू हमारे पास 90 है तो कॉस फाई कितना हो जाएगा, जीरो। तो पावर फैक्टर जो कॉस फाई है दोनों कंडीशन में कितना होगा, जीरो होगा, शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, मैच द कॉलम, सही जोड़ी जमाइए। पहला है इंडक्टिव रिएक्टेंस, दूसरा है धारितीय प्रतिघात, तीसरा है आरएल में इम्पिडेंस, आरसी में इम्पिडेंस और एलआरसी में इम्पिडेंस। हमको इनको मैच करना है। फर्स्ट की बात करें तो अगर ये लिखा है इंडक्टिव रिएक्टेंस, ये एक्स एल की बात कर रहा है, ये एक्स सी की बात कर रहा है, ये प्रतिबाधा <clears throat> जेड की बात कर रहा है, यहाँ भी जेड बोला है, यहाँ भी जेड बोला है। हमको तीन कंडीशन में जेड फाइंड करना है।
तो XL is equal to होता है ओमेगा एल, आप जानते हैं, तो एक्सएल ओमेगा एल के इक्वल होता है, तो ये तो हो जाएगा हमारा फर्स्ट। मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ, तो ये किसका आंसर होगा, फर्स्ट का। एक्स सी होता है वन बाय ओमेगा सी और ओमेगा की वैल्यू टू पाई एफ, तो ये होगा सेकंड का। थर्ड है आर एल में, आर एल क्या होता है, तो आर और एल, तो आर और एल आपको कहीं दिख रहा है, ये दिख रहा है आर और एल, तो R square plus under root R square plus X L square, तो ये होगा हमारा थर्ड का आंसर। फोर्थ की बात करें आर सी परिपथ में, तो आर और सी, आर और सी, तो R square plus X square, तो ये होगा हमारे फोर्थ का आंसर। और अगर तीनों आ गए, आर भी आ गया, एल भी आ गया, एक्स भी आ गया, तो इनको तो हम आसानी से सॉल्व कर सकते थे फिफ्थ। तो फर्स्ट, अगर केवल कॉइल कनेक्टेड है तो हमारा जो इम्पिडेंस होता है <clears throat> वो कितना होता है, X L is equal to omega L, X C is equal to one by omega C, Z R L के लिए जेड जो इम्पिडेंस होता है वो कितना होता है, under root R square plus X L का होल, एक्स एल का स्क्वायर। और अगर आर सी परिपथ में बोले, आर सी सर्किट में बोले तो under root R square plus X C square, X C का whole square. L C R परिपथ की बात करें तो ये होगा R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। तो ये भी एक अच्छी मैच द कॉलम है, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन बनता है, आप इसको अच्छे से देख कर जाएं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन होगा हमारा ये डायनेमो। तो डायनेमो किस पर डिपेंड होता है, थोड़ी सी मैच द कॉलम जो पीडीएफ बना उसके कारण मैच नहीं हो पाया, वो प्रॉपर अरेंज नहीं है, फिर भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो डायनेमो जो है वो किस पर डिपेंड करता है आपको पता होना चाहिए। डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरण, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर डिपेंड करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे इसका। ये पहले का होगा। मोटर किस पर बेस्ड होती है, तो मोटर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ करंट पर बेस्ड होती है। तो यहाँ पर होगा मोटर का, ये दोनों क्वेश्चन याद रखेंगे। डायनेमो बेस्ड होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर और मोटर बेस्ड होती है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ये विद्युत चुंबकीय प्रभाव, सॉरी चुंबकीय प्रभाव पर, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ करंट पर। थर्ड है ट्रांसफार्मर का क्रोड। तो क्रोड क्यों बनाया जाता है आपको पता होगा। तो क्रोड कहाँ से बनाया जाता है ये यहाँ बात कर रहे हैं। तो ट्रांसफार्मर का क्रोड जो है सॉफ्ट आयरन से बनाया जाता है। थर्ड आंसर सॉफ्ट आयरन, क्योंकि ये नर्म लोहे से बनाया जाएगा जिससे भंवर धाराओं को कम किया जा सके। नेक्स्ट है थिन क्रोड या पटलित क्रोड क्यों बनाया जाता है, तो पटलित क्रोड या थिन क्रोड बनाने से वो जो एडी करंट होती है वो कम हो जाती है, तो एडी करंट क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे।
और लास्ट है रिसीवर सर्किट किसको कहा जाता है, तो ये एल आर सी सर्किट को हम क्या बोलते हैं, L C R, L R C circuit को हम रिसीवर सर्किट बोलते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूँ, फर्स्ट डायनेमो बेस्ड होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर। सेकंड विद्युत मोटर, <clears throat> मोटर जो है, इलेक्ट्रिक मोटर जो है वो किस पर बेस्ड होती है, मैग्नेटिक फील्ड ऑफ करंट पर। थर्ड है क्रोड जो है ट्रांसफार्मर का वो सॉफ्ट आयरन का बनाया जाता है। फोर्थ है थिन कोर बनने से वो जो एडी करंट है वो रिड्यूस हो जाते हैं। और last receiver circuit L C R circuit को कहा जाता है। Thank you. आज का ये जो हमारा सेशन है कैसा लगा हमको कमेंट करके बताइए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर कीजिए। बेटा इसको अच्छे से पढ़िए।